एजरा की पुस्तक अध्याए आठ उनके पुरजों के घरानों के मुख्य मुख्य पुरुश ये है, जो लोग राजा अर्थक्षतर के राज में बाबल से मेरे संग यरुशलेम को गए, उनकी वशावली यहां है, अर्थात, पिनहास के वश में से गेर्शोम, इतामार के वश से से दानियल, दाउत के वश में से हक्तूस, शकन्यहा के वश में से परोश के गोत्र में से जकर्याह, जिसके संग देज सो पुरुशों की वशावली हुई, पहत्मु आब के वश में से जरयाह का पुत्र एलिहोयल नए, जिसके संग दो सो पुरुश थे, शकन्यहा के वश में से यहजियल का पुत्र जिसके संग तीन सो पुरुश थे, आदिन के वश में से योनातान का पुत्र एबेद, जिसके संग पचास पुरुश थे, एलाम के वश में से अतल्याह का पुत्र यशायाह, जिसके संग सत्तर पुरुश थे, शपत्याह के वश में से मिकायल का पुत्र जबद्याह, जिसके संग असी पुरुश थे, योवाप के वश में से यहियल का पुत्र ओबद्याह, जिसके संग दौसो अठारह पुरुश थे, शलोमती के वश में से योशिप प्याह का पुत्र, जिसके संग एक सो साथ पुरुश थे, बेबै के वश में से बेबै का पुत्र जकरियाह, जिसके संग अठाईस पुरुश थे, अजगात के वश में से हकातान का पुत्र योहनान, जिसके संग एक सो दस पुरुश थे, अदो के काम के वश में से, जिसके पीछे गए उनके ये नाम है, अर्थात, एली पेलेट, ई एल, और समाया, और उनके संग साथ पुरुश थे, और बिगवे के वश में से उत्ते और जबुद थे, और उनके संग सत्तर पुरुश थे, इनको मैंने उस नदी के पास जो हवा की ओर बहती है, इकटा कियर कर लिया, और वहाँ हम लोग तीन दिन डेरे डाले रहे, और मैंने वहाँ लोगों और याजकों को देख लिया, प येल, शमयाह, पलनातान, यारीब, येलनातान, नातान, जकरियाह, और मशुलाम को जो मुख्यपुरुश थे, और योयारीब और येलनातान को जो बुद्धिमान थे, बुलवा कर इद्दो के पास जो कासिप्या नाम स्थान का प्रधान था, भेज दिया, और उनको समझा दिया कि कासिप्या स्थान में इद्दो और उसके भाई नतिन लोगों से क्या क्या कहना कि वे हमारे पास हमारे परमिश्वर के भवन के लिए सेवा टहल करने वालों को ले आए और हमारे परमिश्वर की इकृपा दुरुष्टी जो हम पर हुई इसके कारण वे हमारे पास इ देरे ब्याह को और उसके पुत्रों और भायों को अर्थात 18 जनों को और हशब्या को और उसके संग मरारी के वंश में से यशाया को और उसके पुत्रों और भायों को अर्थात 20 जनों को और नतिन लोगों में से जिन्हें दाउद और हाकिमों ने लिवियों की सेवा करने को इन सभों के नाम लिखे हुए थे। तब मैंने वहां अर्थात अहवा नदी के तीर पर उपवास का प्रचार इस आशे से किया कि हम परमिशर के सामने दीन हो और उससे अपने रपने बालबच्चो और अपनी समस्त समपत्ती के लिए सरल यात्रा मांगे। क्योंकि मैं मारग में शत्रों से बचने के लिए सिपाईों का दल और सवार राजा से मांगने से लजाता था। क्योंकि हम राजा से यह कच चुके थे कि हमारा परमिशर अपने सब खोजियों पर भलाई के लिए कुर्पादुष्टी रखता है और जो उसे त्याग देते हैं उसका बल और कोप उनके विरुद्ध है। इसी विशे पर हमने उपवास करके अपने परमिशर से प्रार्थना की और उसने हमारी सुनी। तब मैंने मुख्य याजकों में से बारह पुरुशों को अर्थात, शेरेब्याह, हर्षब्याह और इनके दस भाईयों को अलग करक जो चांदी, सोना और पात्र, राजा और उसके मंत्रियों और उसके हाकिमों और जितने इसरायली उपस्ति थे, उन्होंने हमारे परमिशर के भवन के लिए भेड़ दिये थे, उन्हें तौल कर उनको दिया। अर्थात मैंने उनके हाथ में साड़े छे सव किककार चांदी और सव किककार चांदी के पात्र और सव किककार सोना हजार दर्कमोन के सोने के बीस कटोरे और सोने सरिखे अनमोन चोखे चमकने वाले पीतल के दो पात्र तौल कर दे दिये। और मैंने उन से कहा तुम तो यहवा के लिए पवित्र हो और ये पात्र भी पवित्र है और यह चांदी और सोना भेट का है जो तुम्हारे पित्रों के परमिश्वर यहवा के लिए प्रसन्नता से दी गई इसलिए जाकते रहो और जब तक तुम इन्हें यरुश्लेम में प्रधार याजको और लेवियो और इस्रायल के पित्रों के घरानों के प्रधानों के सामने यहवा के भवन की कोठ्रियों में तौल कर न दो तब तक इनकी रक्षा करते रहो तब याज को और लेवियों ने चांदी सोने और पात्रों को तौल कर ले लिया कि उन्हें यरुशलेम को हमारे परमिश्वर के भवन में पहुँचाए। निदान हम यरुशलेम को पहुचे और वहां तीन दीन रहे। फिर चांदी सोना और पात्रों हमारे परमिश्वर के भवन में उरिया के पुत्र मरे मोत याजक के हाथ में तौल कर दिये गए। और उसके संग पिनहास का पुत्र इलियाजर था और उनके संग एशु का पुत्र योजाबाद लेविय और बित्तुई का पुत्र नोध्याह लेविय थे। ये सब वस्तुए गिनी और तौली गए। और उनका तौल उसी समय लिखा गया। जो बंधवाई से आये थे उन्होंने परमिश्वर के इसरायल के लिए होमबली चड़ाये। अर्था समस्त इसरायल के निमित बारह बच्ड़े, 96 मेंधे और 77 मेंधे, मेमने और पाप बली के लिए बारह बक्रे यह सब यहवा के लिए होमबली था। तब उन्होंने राजा की आज्याये महानत के इसपार के अधिकारियों और अधिपतियों को दी और उन्होंने इसरायली लोगों और परमिश्वर के बहुन के काम की सहयता की।